अस्सलामुअलैकुम। वर्चुअल यूनिवर्सिटी के फॉल 2022 सेमेस्टर के जो मिड टर्म एग्ज़ाम्स हैं वो कितने इंपॉर्टेंट हैं, वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं, पेपर पैटर्न क्या होगा और आपको तैयारी कैसे करनी है, यह तमाम डिटेल्स आज हम इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि आपके मिड टर्म एग्ज़ाम्स जो कब से स्टार्ट होंगे। आप जो ओल्ड स्टूडेंट्स हैं उनको तो तरीक़ाकार पता है कि कैसे चेक करना है, जबकि जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये बड़ी हेल्पफुल चीज़ होगी कि आपने क्या करना है कि स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने अपने एकेडमिक कैलेंडर पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपका पूरा एकेडमिक कैलेंडर आया होगा और ये देखें यहाँ पे मिड टर्म एग्ज़ाम जो आपके फॉल 2022 के मंडे दिसंबर 26 से इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, पहली चीज़ तो ये। अब उसके जैसा कि ग्रेडिंग स्कीम को चेंज कर दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग आपके जो फाइनल टर्म में मिड टर्म के मार्क्स जो हैं वो 25% जो है वो काउंट होंगे। ठीक है, और एक और चीज़ जो कि बड़ी अहम है कि अगर आपके अदर एक्टिविटीज़ और आपके मिड टर्म के टोटल मार्क्स को मिला के आप एटलीस्ट 20% मार्क्स गेन नहीं कर सके तो आपको फाइनल टर्म में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो इसका मतलब है कि आपके फाइनल टर्म में भी आपकी अच्छे नंबर लेने के लिए आपके मिड टर्म में तैयारी भरपूर होनी चाहिए और आपके मार्क्स जो हैं वो अच्छे से अच्छे आने चाहिए ताकि आप अच्छे ग्रेड्स के साथ पास हो सकें। ठीक है, तो अब ये तरीक़ेकार क्या आपने इख्तियार करना है कि आपने जैसा कि अब मिड आपका आ चुका है, ठीक है, बिल्कुल एक महीने बाद आपके इंशाल्लाह पेपर स्टार्ट हो जाएंगे। आप अपने हैंडआउट्स को अभी से प्रिपेयर करना शुरू कर दें। बाद में जब आप फौरी अपने पास्ट पेपर्स की तरफ जाएंगे तो उसमें से आपकी तैयारी नहीं होगी। आपने बेहतर तरीका यही इख्तियार करना है कि अभी भी इतना टाइम नहीं गुजरा, अभी चूँकि असाइनमेंट्स वगैरह आ रही हैं, इन एक्टिविटीज़ को भरपूर तरीके से जो है अटैम्प्ट करें। इनमें अगर आपको असाइनमेंट्स वगैरह में समझ नहीं आ रही, बार बार अपने हैंडआउट्स को पढ़ें और उसको खुद सॉल्व करने की कोशिश करें और उसके बाद में अपने जो आपके क्विज़ हैं, जो उसका सिलेबस दिया जाता है वो भी पढ़ के आप इसको सॉल्व करें ताकि आपकी तैयारी अच्छी हो सके। ठीक है, बाकी ये है कि आपने जो मिड टर्म की तैयारी आपका फ़र्स्ट हाफ होगा, अगर आपके 45 लेक्चर्स हैं तो 22 लेक्चर्स आपके जो ऑलमोस्ट आपके मिड टर्म का सिलेबस होता है। और पेपर पैटर्न क्या होगा, मिड टर्म का जो पेपर होता है वो एक घंटे का होता है, जिसमें तकरीबन 50% आपके एमसीक्यूज़ आएंगे और 50% जो आपका सब्जेक्टिव होगा, जिसमें से दो मार्क्स के जो है वो दो क्वेश्चंस, तीन मार्क्स के दो क्वेश्चन और पाँच मार्क्स के दो दो क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, टोटल सिक्स क्वेश्चंस आपके आते हैं, आपका एक एक घंटे का पेपर होता है। अब जो ऐसे स्टूडेंट्स जो न्यू हैं, जो ऑनलाइन फ़र्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, तो उनके लिए चीज़ एक बड़ी अहम है कि वो अपने जो है एम एस वर्ड पे टाइपिंग स्टार्ट करें। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनके लिए फ़र्स्ट एक्सपोजर होता है कि वो ऑनलाइन पेपर अटैम्प्ट कर रहे हैं, तो उनसे जो कीबोर्ड पे लिखा ही नहीं जाता और उनका सारा टाइम इसी चीज़ पे जो वेस्ट हो जाता है।
ऐसे स्टूडेंट जिनका मैथ मैथ सब्जेक्ट है वो मैथ टाइप को यूज़ करना अभी से स्टार्ट कर दें ताकि जब पेपर्स के दौरान उनको अटैम्प्ट करते हुए कोई इशू ना आए। और चूँकि जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम सॉफ्टवेयर भी अपडेट हो चुका है, ठीक है, आप लोगों ने इस आपने जो भी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस पेपर में सॉल्व करने हैं वो आपने एग्ज़ाम सॉफ्टवेयर में ही सॉल्व करने हैं। इस मर्तबा जो स्टूडेंट्स की बड़ी तादाद फेल होने की वजह ये भी है कि इस मर्तबा जो काफ़ी स्टूडेंट्स का पेपर सॉल्व ही नहीं हुआ सही तरीके से, ठीक है, उन्होंने एम एस वर्ड पे ही अपने पेपर सॉल्व किए और उसको कॉपी पेस्ट सही तरीके से नहीं किया, जिसकी वजह से ये भी एक बड़ी वजह है जिसकी वजह से लोगों के नंबर नहीं आए। बाकी जो ग्रेडिंग स्कीम की तब्दीली है वो तो बहुत अहम वजह है, बाकी जो गुजर गया उसको छोड़ें और जो नेक्स्ट मिड टर्म की अच्छी तैयारी करें ताकि आपके ग्रेड्स अच्छे आ सके। कोई हेल्प हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। Hope for the best to all students. अल्लाह हाफिज़।